नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आपका हार्दिक अभिनंदन है आपके पसंदीदा चैनल Pradyot Gurukul में। आज उपस्थित हूं मैं एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो सामान्य हिंदी से संबंधित है। यह video UP TET, super TET, UPSI, TGT, PGT एवं अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद उपयोगी है। आइए देखते हैं आज की सामान्य हिंदी की प्रश्नोत्तरी। आज का पहला प्रश्न है, कोदंड का अर्थ है। कोदंड का अर्थ है धनुष, बाण, लकड़ी या कोड़ा। कोदंड का अर्थ क्या है? तो कोदंड का अर्थ है धनुष। विकल्प ए सही है। कोदंड का अर्थ क्या है? धनुष। पहले प्रश्न का ए विकल्प सही है। कोदंड का अर्थ होता है धनुष। आइए जानते हैं कोदंड के अन्य पर्यायवाची क्या हैं या धनुष के अन्य पर्यायवाची क्या हैं। धनुष को कमान भी कहते हैं, चाप भी कहते हैं, सरासन भी कहते हैं। सर का अर्थ होता है बाण और आसन, जिस पर बाण अपना आसन धारण करता है उसे सरासन कहते हैं। तो सरासन धनुष, कोदंड धनुष, पिनाक धनुष, ये धनुष के कुछ महत्वपूर्ण पर्यायवाची हैं जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आइए अन्य विकल्पों पे भी थोड़ी सी बात करते हैं। दूसरा विकल्प है बाण। बाण को शर, सायक, तीर और सिलीमुख भी कहते हैं। कोड़ा, कोड़ा को चाबुक, कशा, सांटा और दुर्रा भी कहा जाता है। इस प्रकार पहले प्रश्न का ए विकल्प सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, जो व्यर्थ में किसी को सताए, जो व्यर्थ में किसी को सताए उसे क्या कहते हैं? दुष्ट, मूर्ख, आतताई या हिटलर। तो दूसरे प्रश्न का सी विकल्प सही है। क्या? आतताई। जो बिना किसी बात के दूसरे को सताता है उसे आतताई कहते हैं। ऐसा व्यक्ति या ऐसा शासक जो बिना किसी बात के दूसरे को परेशान करे उसे कहते हैं आतताई। तो दूसरे प्रश्न का सी विकल्प सही है। अगला प्रश्न, तीसरा प्रश्न है, चिकना घड़ा होना मुहावरा है। चिकना घड़ा होना का अर्थ है, चिकना घड़ा होना का अर्थ है मौज करना, बेशर्म होना, बेकार होना या इनमें से कोई नहीं। तो तीसरे प्रश्न का बी ऑप्शन सही है, बी विकल्प सही है, जिसमें बेशर्म होना, अर्थात यदि कोई बेशर्म हो, किसी बात का कोई फर्क न पड़े उस पर, तब उससे कहते हैं कि वो तो चिकना घड़ा हो गया है। तो चिकना घड़ा होना का अर्थ क्या हुआ? बेशर्म होना। जिसमें शर्म न हो उसे कहते हैं चिकना घड़ा होना, बेशर्म होना। तीसरे का बी सही है। आइए देखते हैं चौथा प्रश्न। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला है, परीक्षोपयोगी प्रश्नों की श्रृंखला है। सुरभि का अर्थ नहीं है।
सुरभि का अर्थ पूछा गया है। सुरभि का अर्थ नहीं है गाय, कामधेनु, सुगंध, भास्कर। तो चौथे प्रश्न का डी विकल्प सही है। सुरभि का अर्थ क्या नहीं है? भास्कर। सुरभि का अर्थ होता है गाय, सुरभि का अर्थ होता है कामधेनु, सुरभि का अर्थ होता है सुगंध। इनके अलावा सुरभि का एक अर्थ होता है बसंत ऋतु। बसंत ऋतु को भी सुरभि कहते हैं और खुशबू को भी सुरभि कहते हैं। सुरभि अनेकार्थी शब्द है। इस प्रकार आपने सुरभि शब्द के पांच अर्थ जाने: गाय, कामधेनु, सुगंध, बसंत ऋतु और खुशबू। चौथे प्रश्न का डी विकल्प सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। वर्ण वृत्त नहीं है। वर्ण वृत्त नहीं है। वर्ण वृत्त पूछा गया है मालिनी, सवैया, गीतिका, इंद्रवज्रा। तो पांचवें प्रश्न का सी विकल्प सही है, गीतिका। वर्ण वृत्त क्या नहीं है? गीतिका। मालिनी, सवैया और इंद्रवज्रा वर्ण वृत्त हैं, गीतिका नहीं। अब वर्ण वृत्त होते क्या हैं तो हम जान लें, जो छंद होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक मात्रिक, एक वर्णिक। वर्णिक छंदों को ही वर्ण वृत्त कहते हैं। मात्रिक छंदों में मुख्यतः दोहा, सोरठा, चौपाई, रोला, कुंडलिया, छप्पे, उल्लाला, गीतिका, हरगीतिका आदि। और वर्णिक छंद होते हैं उनमें या वर्ण वृत्त में वंशस्थ, इंद्रवज्रा, उपेंद्रवज्रा, भुजंगी, मालिनी, कवित्त, सवैया आदि। तो जो गीतिका है वो मात्रिक छंद है, इसलिए इसे वर्ण वृत्त नहीं कहेंगे। वर्ण वृत्त नहीं है गीतिका। पांचवें प्रश्न का सी विकल्प सही है। देखते हैं छठा प्रश्न। छठा प्रश्न है, जग प्रकाश तब जस करे, वृथा भानु यह देख में अलंकार है। जग प्रकाश तब जस करे, वृथा भानु यह देख में अलंकार है। इसमें अलंकार पूछा गया है संदेह, प्रतीप, उपमा या रूपक। तो छठे प्रश्न का छठे प्रश्न का बी विकल्प सही है। कौन सा अलंकार है? प्रतीप। प्रतीप अलंकार है। प्रतीप अलंकार कहाँ होता है? जहाँ उपमेय को उपमान से श्रेष्ठ बताया जाए। जहाँ उपमेय को उपमान से श्रेष्ठ बताया जाए वहाँ प्रतीप अलंकार होता है। जैसे ये कहा जाता है कि मुख चंद्रमा के समान है, मुख चंद्रमा के समान है तो उसका अर्थ होता है चंद्रमा के जैसा मुख, सुंदर मुख, अर्थात चंद्रमा से मुख की उपमा दी जाती है, वहाँ उपमा होता है। और उपमा का उल्टा जो होता है वहाँ प्रतीप होता है। अब ये कहा जाए कि चंद्रमा मुख के समान है तो प्रतीप, चंद्रमा मुख के समान है तो प्रतीप, और मुख चंद्रमा के समान है तो उपमा। तो ये उपमा का उल्टा होता है और प्रतीप का शाब्दिक अर्थ भी होता है उल्टा। तो जग प्रकाश तब जस करे वृथा भानु यह देख, इसमें प्रतीप अलंकार है। एक इसका उदाहरण और महत्वपूर्ण है, इन दसनों अधरों के आगे क्या मुक्ता है विद्रुम क्या। छठे प्रश्न का बी विकल्प सही है। आइए देखते हैं सातवां प्रश्न, संचारी भाव नहीं है। संचारी भाव पूछा गया है, कौन सा संचारी भाव नहीं है? आवेग, कंपन, अमर्ष, निद्रा। तो संचारी भाव नहीं है, इसमें कंपन। सातवें प्रश्न का बी विकल्प सही है, कंपन संचारी भाव नहीं है। कंपन क्या है? कंपन संचारी भाव नहीं है, कंपन सात्विक अनुभाव है। सात्विक अनुभाव आठ होते हैं और संचारी भाव तैंतीस होते हैं। आवेग, अमर्ष, निद्रा ये संचारी भाव हैं। आवेश, अमर्ष, निद्रा संचारी भाव हैं। तो सातवें प्रश्न का बी विकल्प सही है। आइए देखते हैं आठवां प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला, परीक्षाओं में बहुत पूछे जाते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला चिदम्बरा को, उर्वशी को, कामायनी को, यामा को। चार ग्रंथ दिए हुए हैं, इनमें से कौन से ग्रंथ को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? सी विकल्प सही है। कामायनी को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है, चिदम्बरा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। ज्ञानपीठ पुरस्कार हिंदी में सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ अड़सठ में, कब? उन्नीस सौ अड़सठ में मिला था सुमित्रानंदन पंत के ग्रंथ चिदम-, चिदम्बरा को। अगला है उर्वशी, रामधारी सिंह दिनकर का ग्रंथ है ये। उर्वशी को उन्नीस सौ बहत्तर में यह पुरस्कार प्राप्त हुआ था, उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर का। यामा महादेवी वर्मा का है। महादेवी वर्मा के ग्रंथ यामा को उन्नीस सौ बयासी में यह पुरस्कार प्राप्त हुआ था। इस प्रकार आठवें प्रश्न का सी विकल्प सही है। कामायनी जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है, छायावाद का प्रसिद्ध काव्य है।
इस ग्रंथ को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला। आठवें प्रश्न का सी विकल्प सही है। आइए देखते हैं नौवां प्रश्न। प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं। प्रयोगवाद के प्रवर्तक पूछे गए हैं। चार विकल्प दिए हैं, निराला, अज्ञेय, भारतेंदु या दिनकर। तो प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं, बी विकल्प सही है, अज्ञेय। सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय इनका पूरा नाम है। ये प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं। निराला, निराला को मुक्त छंद का प्रवर्तक कहा जाता है। भारतेंदु को हिंदी नवजागरण का, हिंदी नवजागरण का अग्रदूत कहा जाता है और दिनकर को अनल कवि या अधैर्य का कवि कहा जाता है। नौवें प्रश्न का बी विकल्प सही है। आइए देखते हैं दसवां प्रश्न। दसवां प्रश्न है, मैं सप्रमाण सहित बता रहा हूँ, वाक्य है अशुद्ध, शुद्ध, ए और बी दोनों, कोई नहीं। इस वाक्य में पूछा गया है कि ये वाक्य शुद्ध है या अशुद्ध। मैं सप्रमाण सहित बता रहा हूँ, सप्रमाण के साथ लगा है, स नहीं होना चाहिए, तो ये वाक्य कैसा है? अशुद्ध। ए विकल्प सही है। दसवें प्रश्न का ए विकल्प सही है, अशुद्ध। शुद्ध वाक्य क्या होगा? मैं प्रमाण सहित बता रहा हूँ, तो दसवें का ए सही है। आइए देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न। अशुद्ध वर्तनी है, अधीन, दुर्वस्था, अनधिकार, गत्यावरोध। अधीन बिल्कुल शुद्ध वर्तनी है, दुर्वस्था भी शुद्ध है, अनधिकार ये भी शुद्ध वर्तनी है, जबकि गत्यावरोध अशुद्ध वर्तनी है। ग्यारहवें प्रश्न का डी विकल्प सही है, गत्यवरोध शुद्ध वर्तनी होगा। ग्यारहवें प्रश्न का डी विकल्प सही है। आइए देखते हैं बारहवां प्रश्न। बारहवां प्रश्न है, लाकार का छंद विच्छेद होगा। लाकार का संधि विच्छेद क्या है? लाधन आकारः, लाधन कारः, लृधन अकारः, लृधन आकारः। तो बारहवें प्रश्न का डी विकल्प सही है। बहुत ही महत्वपूर्ण, कौन सा? डी। एड़ संधि है, ए उ रे ल के बाद असमान स्वर आए तो ए का परिवर्तन य में, ओ का परिवर्तन व में, रे का र में और ल का परिवर्तन ल में होता है। तो ल का परिवर्तन ल में हो जाएगा इस तरह से, और आकार आ का डंडा यहाँ आ जाएगा, हो जाएगा लाकारः। बारहवें प्रश्न का लाकारः का संधि विच्छेद है लृधन आकारः, यड़ संधि। कौन सी संधि है? यड़ संधि। बारहवें प्रश्न का डी विकल्प सही है। आइए देखते हैं तेरहवां प्रश्न। तेरहवां प्रश्न क्या है?
पद पंकज में समास है। पद पंकज में समास कर्मधारय। कौन सा समास है? कर्मधारय। बी विकल्प सही है। पद पंकज, पद पंकज, पद पैर, पंकज कमल। एक उपमा, दूसरा उपमान। उपमान और उपमेय यदि हो, जहाँ उपमा दी जाती हो एक की दूसरे के साथ जुड़ा हुआ हो या विशेषण विशेष्य हो, वहाँ पर कर्मधारय समास होता है। तो पद पंकज में कर्मधारय समास है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। चौदहवां प्रश्न है, भूतकाल के भेद हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न श्रृंखला। भूतकाल के भेद, भूतकाल के भेद कितने हैं? छः, पाँच, चार या तीन। तो भूतकाल के छः भेद हैं। विकल्प ए सही है। भूतकाल के भेद कितने हैं? छः। और वर्तमान काल के पाँच, वर्तमान काल के पाँच और भविष्य काल के तीन। भविष्य काल के तीन भेद माने जाते हैं, वर्तमान काल के पाँच और भूतकाल के छः। चौदहवें प्रश्न का ए विकल्प सही है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अध्यक्ष में उपसर्ग है। अध्यक्ष में उपसर्ग अ, अधि, अध, अध्य। पंद्रहवें प्रश्न का बी विकल्प सही है, अधि। अध्यक्ष में अधि उपसर्ग है। पंद्रहवें प्रश्न का बी विकल्प सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। सोलहवां प्रश्न है, ऊंट का स्त्रीलिंग है। प्रवक्ता हिंदी में आया था अभी 2016 प्रवक्ता हिंदी परीक्षा में। ऊंट का स्त्रीलिंग ऊंटी, ऊंटनी, उटनी या ऊटी। तो सोलहवें प्रश्न का बी विकल्प सही है। ऊंट का स्त्रीलिंग होता है ऊंटनी। क्या होता है? ऊंटनी। सोलहवें प्रश्न का बी विकल्प सही है। आइए देखते हैं सत्रहवां प्रश्न। सत्रहवां प्रश्न, हंस पद है। इनमें से हंस पद कौन सा है? सी विकल्प सही है। हंस पद जहाँ लिखते समय वाक्य में कुछ भूल जाते हैं या कुछ छूट जाता है, तब इस प्रकार का चिन्ह लगा के ऊपर लिख दिया जाता है। यह चिन्ह हंस पद होता है। तो सत्रहवें प्रश्न का सी विकल्प सही है। आइए देखते हैं अठारहवां प्रश्न, व का उच्चारण स्थान है। वकारस्य दंतोष्ठम, वकारस्य दंतोष्ठम। व का उच्चारण स्थान दंत और ओष्ठ होता है, तो दंत यहाँ लिखा है, ओष्ठ यहाँ लिखा है। डी विकल्प में लिखा है ए और बी दोनों, तो डी विकल्प सही है। अठारहवें का डी विकल्प सही है। व का उच्चारण स्थान दंतोष्ठ। अगला प्रश्न देखते हैं, उन्नीसवां प्रश्न, द्विवेदी युग का पत्र नहीं है। द्विवेदी युग का पत्र पूछा गया है। इंदु द्विवेदी युग का पत्र है, सरस्वती द्विवेदी युग का पत्र है, हिंदी प्रदीप द्विवेदी युग का पत्र नहीं है और मर्यादा द्विवेदी युग का पत्र है। तो 19वें प्रश्न का सी विकल्प सही है। द्विवेदी युग का पत्र नहीं है हिंदी प्रदीप। हिंदी प्रदीप कौन से युग का है? हिंदी प्रदीप भारतेंदु युग का पत्र है। भारतेंदु युग के कुछ महत्वपूर्ण पत्र आप जान लीजिए। पहला कवि वचन सुधा, इसके संपादक भारतेंदु हरिश्चंद्र थे, काशी से प्रकाशित हुआ था। हरिश्चंद्र मैगजीन, ये भी भारतेंदु का पत्र था, काशी से प्रकाशित। हिंदी प्रदीप, इसके संपादक बालकृष्ण भट्ट थे, इलाहाबाद से प्रकाशित।